काले और लंबे बाल सभी को पसंद होते हैं, लेकिन आज के दौर में हर किसी को गिरते बाल और असम में सफ़ेद बालों की चिंता लगी रहती है। टूटते और झड़ते बालों को लेकर लोगों में इतना डर बैठ गया है कि महँगे और केमिकल युक्त हेयर ट्रीटमेंट लेने को मजबूर हो गए हैं। आज हम आपको एक ऐसा टिप्स बताने वाले हैं, एक बहुत ही अच्छी रेमेडी शेयर करने वाले हैं, जिससे आपको एक हफ्ते में ही झड़ते बालों से बिल्कुल निजात मिल जाएगी और बाल इतने लंबे हो जाएँगे, ऐसा में सफ़ेद होने से बचेंगे और ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। आप इस रेमेडी को ज़रूर लगाइए। तो इसके लिए लिए चार भिंडी ले ली है, एक प्याज लिया है, एक चम्मच मेथी दाना लिया है और लौंग लिए। तो जी हाँ, ये सारी जो चीज़ें हैं ये बालों के लिए एक चमत्कार से कम नहीं है। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए हमने चार चीज़ें लिए और एक लेंगे सरसों का तेल। तो आप सरसों के तेल की जगह नारियल तेल और बादाम का तेल या जैतून का तेल भी ले सकते हैं, या फिर आप मिक्स ऑयल भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे एक कप सरसों का तेल ले लिया है। अब इसमें डालेंगे भिंडी। भिंडी का तेल बालों की सभी समस्याओं के लिए असरदार माना गया है। भिंडी के तेल में एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी की भरपूर मात्रा पाई गई है। इससे बालों में मसाज करने से बालों का झड़ना प्राकृतिक रूप से कम हो जाता है। भिंडी के तेल में विटामिन के और कोलेजन भी पाया जाता है, जिससे बालों में चमक रहती है। तो यहाँ पे प्याज डाल दिया और लौंग भी डाल दी। प्याज में सल्फर पाया जाता है, जो बालों के पतले होने और टूटने जैसी समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। तो इससे बाल झड़ना बिल्कुल बंद हो जाते हैं। यहाँ बात करें लौंग की, तो लौंग में यूजेनॉल होता है, जो स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को। लौंग में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट सहित विटामिन और खनिज भी होते हैं, जो बालों को मजबूत बनाते हैं और टूटने से बचाते हैं। लौंग में एंटी फंगल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो स्कैल्प के संक्रमण, डैंड्रफ से निपटने में मदद करते हैं। लौंग का एंटीऑक्सीडेंट गुण बालों को सफ़ेद होने से भी रोकता है। तो देखिए कितने अमेजिंग गुण है ना इस तेल में। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच मेथी भी डाल दी थी। अब इसको जब तक पकाएंगे, जब तक जब तक कि प्याज बिल्कुल गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और भिंडी अच्छे से ना पक जाए। तो बिल्कुल ध्यान रखेंगे, बिल्कुल धीमी आंच पे इसको पकाना है। बिल्कुल तेज़ आंच पे बिल्कुल भी ना पकाएं इस रेमेडी को, बिल्कुल धीमी आंच पे ही पकने देंगे इसको। और जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाएंगे तब तक पकाएंगे।
इस रेमेडी को आप एक बार लगा के देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगने वाली है और आपको ये सिर्फ सात दिन के अंदर ही आपका जो बालों का झड़ना है, असमय सफ़ेद होना है, ये सब रोक देगी और बालों पे बहुत ही अच्छी सी चमक लाएगी ये रेमेडी। और इसको बनाना तो बहुत ही ईजी है क्योंकि ये जो चीज़ें हैं जो हमारी रसोई में सब मिल ही जाती है और कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको साइड इफ़ेक्ट करेगी। ये बिल्कुल नेचुरल चीज़ें हैं जो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देगी। तो इस रेमेडी को बनने में पाँच से सात मिनट लगेंगे। बिल्कुल धीमी आंच पे पाँच से सात मिनट तक पकाना है इसको और उसके बाद में गैस फ्लेम बंद कर देना है। तो यहाँ देखिए पाँच से सात मिनट हो चुकी थी इसको पकते हुए, तो अब ये बनके तैयार हो चुका है। तो ये जो लौंग है आप इसको दोबारा भी यूज़ ले सकते हैं। आप इसको वापस से निकाल के रख दें और जब भी आप कोई पैक बनाना है या फिर जो भी आपको इसमें तेल बनाना है तो इसको वापस ले सकते हैं। तो ये देखिए तेल तैयार हो चुका है लौंग, भिंडी और प्याज का। तो अब गैस ऑफ कर दिया। अब इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए तेल बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अब इसको छान के और एक बोतल में भर लेंगे। तो अब इस तेल को छान लेते हैं क्योंकि ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है और जो ये बचेगा ना इसको फेंकना नहीं है, ये भी बहुत काम का है। आप इसको ठंडा करके बारीक सा पेस्ट बना लें इसका और अपने बालों में लगा लें। जब भी आप नहाएं तो उससे पंद्रह बीस मिनट पहले लगा लें और फिर बालों को धो लें। ये देखिए तेल निकाल लिया है मैंने छलनी से। तो अब ये जो बचा है ना इसको फेंके नहीं, तो इसका एक पेस्ट बना के और दही में मिला के बालों में लगा लें। इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेगा आपको। अब तेल को अलग कर लेते हैं और जो ये जो बचा है ना इसको भी मैं साइड में कर लूँगी, मैं अपने बालों में लगाऊंगी। तो इसको साइड में कर लेती हूँ। और ये देखिए तेल बन के तैयार हो चुका है। अब इसको मैंने एक कांच के कंटेनर में भर लिया है। तो अब इसको आपको हफ्ते में दो दिन अपने स्कैल्प पे अच्छे से बिल्कुल हल्के हाथों से मसाज करनी है। तो इसको बिल्कुल थोड़ा सा हल्का गुनगुना करके और रुई से अपने बालों में इससे मालिश करनी है। तो पूरे बालों में अच्छे से इस ऑयल को लगा लेना है और हफ्ते में दो बार ज़रूर लगाएं इस ऑयल को। और ये ख़राब नहीं होगा, आपको एक महीने तक आराम से इसको स्टोर करके रख लें। ये तेल आपको बहुत पसंद आने वाला है क्योंकि ये इतनी अच्छा रिजल्ट देगा कि आपको खुद को पता चलेगा कि कितना अच्छा तेल है। तो ये रेमेडी आपको मुझे पता है आपको अच्छी लगेगी, आप ज़रूर शेयर कीजिएगा आपके फैमिली फ्रेंड्स में और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।